दोस्तों, हम गार्डनर को पौधों का नशा होता ही ऐसा है और वो इस कदर तक बढ़ जाता है कि हमें मजबूर कर देता है इस तरह से पौधे लेने के लिए। तो कुछ ऐसे पौधे जो मेरे गार्डन में नहीं थे, उन्हीं पौधे की कटिंग आज मैं ले रही हूँ। दोस्तों, ये मेरे पड़ोसियों का घर है और यहाँ से मैं चंपा कटिंग ले रही हूँ क्योंकि चंपा का प्लांट मेरे घर में नहीं था। बहुत सारे प्लांट मैंने गली मोहल्ले से भी लिए हैं जो मेरे गार्डन में नहीं थे और ले आई हूँ मैं अपने गार्डन में ढेर सारे पौधों की कटिंग जो कि आज मैं लगाने वाली हूँ। बहुत ही आसान तरीका आज मैं बताऊँगी दोस्तों, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप बहुत ही अच्छे से होंगे दोस्तों। तो हर वैरायटी के जो पौधे हैं वो मैंने अपने गार्डन में लगाए हुए हैं और कोशिश ये रहती है कि जो भी प्लांट मेरे गार्डन में नहीं है उसको मैं इसी तरीके से फ्री में ही अपने गार्डन में लगाऊँ। दोस्तों, मैंने अपने गार्डन की, मैंने अपने घर की जितनी भी ग्रिल है, दीवारें हैं, वो सभी मैंने पौधों से भरी हुई दोस्तों। ढेर सारे प्लांट मैं कटिंग से ही तैयार कर लेती हूँ। हर सीजन में ढेरों प्लांट मैं कटिंग से लगाती हूँ और जब तक कटिंग से हम प्लांट ना लगाए दोस्तों तब तक हमारे दिल को चैन ही नहीं मिलता। तो ढेर सारे प्लांट आज भी मैं ले आई हूँ जो कि आज मैं लगाने वाली हूँ। बहुत ही आसान तरीका आज मैं बताऊंगी दोस्तों, जो कि कटिंग है ना कि रूट्स है ना दो तीन दिन में बननी शुरू हो जाएगी, एक भी कटिंग आपकी फेल नहीं होगी। बहुत ही गजब का तरीका मैं आज की वीडियो में बताने वाली हूँ जो कि आप ढेरों प्लांट कटिंग से लगा सकते हैं। नर्सरी जाने का रास्ता भूल जाएंगे अगर आप इस तरीके से कटिंग ढेरों लगाएंगे दोस्तों। तो आज मैं इन्हीं पौधों की कटिंग लगाने वाली जो कि मेरे गार्डन में नहीं थे। इससे पहले भी मैंने ढेर सारे प्लांटों की कटिंग लगाई है और जो एक सप्ताह पहले मैंने कुछ कटिंग्स लगाई थी उसका मैं अपडेट आपको दे देती हूँ जो कि मैंने अब भी लगाई दोस्तों। ये भी चंपा का प्लांट है और इसकी कटिंग मैंने तीन से चार दिन पहले लगाई थी। इस तरह नई नई जो है ना इसमें पत्तियाँ आनी शुरू हो गई दोस्तों, इसमें रूट्स बन गई है और इस तरह से मोगरे की कटिंग मैंने लगाई हुई दोस्तों। मोगरा एक प्लांट से मैंने ढेरों मोगरा के प्लांट बना लिए हैं। ये गुलाब की कटिंग मैं आपको दिखा रही हूँ, ये भी मैंने एक सप्ताह पहले लगाई थी और इसमें नई ग्रोथ वो स्टार्ट हो चुकी है। तो इस तरह से आप ढेरों प्लांट कटिंग से लगा सकते हैं दोस्तों। पर्पल हार्ट मेरे पास नहीं था और इसकी कटिंग भी मैं कहीं से लेके आई थी, मैं कहीं गई थी और वहीं से मैं लेके आई थी। और ये देखिए इसमें कितनी जल्दी रूट्स बननी शुरू हो गई। दस से बारह दिन पहले मैंने इसकी कटिंग लगाई थी। तो इस तरह से ढेरों प्लांट आप लगा सकते हैं और इसमें ना रूट्स इतनी जल्दी बन जाती है दोस्तों। ये देखिए ये भी मोगरा का प्लांट है और ये मैंने अभी ना दो दिन पहले मेरे यहाँ पर इतनी तेज़ बारिश हुई थी और इसी बारिश में मैंने गुलाब की चार से पाँच कटिंग लगाई दोस्तों। एक ही ग्रो बैग मैंने चार कटिंग लगाई हुई देखिए। और ये जो ये कटिंग मुझे लग रही है कि ये सक्सेसफुल नहीं हुई है, काली काली सी पूरी पड़ गई, तो इसको मैं निकाल देती हूँ। बाकी की तीन कटिंग मैं आपको दिखाती हूँ कितनी अच्छी ग्रोथ उसमें स्टार्ट हो गई है सिर्फ दो दिन के अंदर दोस्तों। दो दिन पहले ही मैंने तेज़ बारिश के अंदर मैंने ये कटिंग्स लगाई थी और बहुत ही आसानी से है ना इसकी जो इसमें नई ग्रोथ है ना वो स्टार्ट हो चुकी है। तो ढेरों प्लांट आप देख रहे होंगे किस तरह से मैंने कटिंग लगाई हुई है और ये बस एक सात आठ दिन के अंदर ही लगाई मैंने कटिंग, उससे पहले मैंने ढेरों कटिंग लगाई दोस्तों। तो इस तरह से फ्री के पौधे मैं मैं तैयार कर लेती हूँ। अपना गार्डन पूरा मैंने इसी तरह से भरा हुआ है दोस्तों। कटिंग लगाने से पहले मिट्टी के बारे में हम बात कर लेते हैं कि किस तरह की मिट्टी में हमारी कटिंग वो जो सक्सेसफुल होगी। तो मिट्टी मैंने नॉर्मल गार्डन सॉइल ली है, इसमें मैंने ना लीफ कंपोस्ट मिलाई है जो कि मैं अपने घर पे ही तैयार करती हूँ। तो और इसमें मैं नेचुरल फंगिसाइड का इस्तेमाल करने वाली जो कि हल्दी पाउडर दोस्तों बहुत ही बढ़िया नेचुरल फंगिसाइड है, हल्दी पाउडर का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। और कोई भी इस तरह के नर्सरी पॉट में, ग्रो बैग में कोई डब्बा हो, प्लास्टिक की बोतल हो, उसमें आप कटिंग है ना बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। तो इस तरह से मैंने भर लिए हैं सारे जितने भी मेरे खाली पड़े पॉट पड़े थे।
उनमें मैं सभी में कटिंग लगाने वाली और ढेर सारी कटिंग लगाने वाली हूँ दोस्तों। तो इस तरह से मैंने पहले एलोवेरा में कटिंग्स लगा दी थी, लेकिन आज मैं कुछ अलग तरीका अपनाने वाली हूँ जो कि बहुत ही बढ़िया काम करेगा। कटिंग बहुत ही आसानी से लग जाएगी। तो ये बहुत ही बढ़िया नेचुरल रूटिंग हार्मोन है दोस्तों। तो इससे है ना कटिंग हंड्रेड वन परसेंट आपकी ग्रो होगी। तो ये गुलाब की कटिंग मैं आपको दिखा रही हूँ, ये मैं पड़ोसियों के घर से लेके आई थी। मेरे पास जो है ना देसी गुलाब है, लेकिन ये सफ़ेद रंग का गुलाब था। मैं अपने पड़ोसियों के घर गई और मैंने देखा कि इतने सुंदर सुंदर फूल खिले हुए थे दोस्तों, इतने प्यारे प्यारे फूल खिले हुए थे, इतने ज़्यादा फ्लावरिंग हो रही थी इस प्लांट में। और इसका कलर देखिए सफ़ेद रंग का है जो कि मेरे गार्डन में नहीं था और मेरा मन किया कि मैं इस प्लांट को अपने गार्डन में ऐड करूँ, वो भी बिल्कुल फ्री में, क्योंकि इसके लिए मैं नर्सरी तो नहीं जाने वाली। तो इसके लिए ये जो अभी मैंने यहाँ से मैं कटिंग लूँगी और कटिंग लगाऊँगी दोस्तों कि ये जो मौसम चल रहा है कटिंग लगाने का बहुत ही बढ़िया मौसम चल रहा है। इस मौसम में आप ढेरों कटिंग लगा सकते हैं और ये लास्ट मानसून सीजन चल रहा है, अभी जो मौसम चल रहा है, इसके बाद जो मानसून है वो चला जाएगा और कटिंग हमारी है ना इतनी अच्छे से ग्रो नहीं होगी, क्योंकि आगे ठंड पड़ने वाली है और ठंड की वजह से हमारी कटिंग है वो ग्रो नहीं होगी दोस्तों। तो इसी की कटिंग मैं लगाने वाली हूँ, किस तरीके से लगाऊँगी वो भी मैं शेयर करने वाली दोस्तों। तो इस तरह से जितनी भी एक्स्ट्रा पत्तियाँ टहनियाँ थी वो सब मैंने निकाल दी है। सात से आठ आठ से नौ इंच की मैंने कटिंग ली है और ये मैं आलू ले रही हूँ जो कि नेचुरल रूटिंग हार्मोन का काम करेगी दोस्तों। तो इस तरह से बीच में से पूरा आलू मैं निकाल दूंगी और इसमें ही मैं ये कटिंग लगाऊंगी दोस्तों। मात्र दो दिन के अंदर इसकी में रूट्स बननी शुरू हो जाएगी दोस्तों। ये खुद का मेरा खुद का अनुभव है, बहुत ही बढ़िया ये काम करेगा। तो इस तरह से दो से तीन तीन इंच के अंदर के नीचे आप इस तरह से मिट्टी में इसको दबा दीजिए और आप इसके बहुत ये इसे इतना बढ़िया काम करेगा दोस्तों। इसके बाद आप इसमें थोड़ा पानी डालकर इसको आप शेड के अंदर रख दीजिए। आप देखेंगे दो तीन के अंदर अंदर इसमें रूट्स बननी शुरू हो जाएगी। और ये मैं चंपा का प्लांट की कटिंग भी लेके आई थी। इससे पहले मैंने चंपा की कटिंग आपको दिख भी रही होगी, इसमें नई नई ग्रोथ है स्टार्ट हो गई, नई पत्तियाँ आनी शुरू हो गई दोस्तों। चंपा की कटिंग भी मेरे से मैंने संतुष्टि नहीं मिलती एक दो प्लांट से भी, बस यही सोचते कि ये जो बढ़िया मौसम चल रहा है, ये जो मौसम चल रहा है ना, ये हाथ से छूटना नहीं चाहिए बिल्कुल। इसका जो मौका जो हमें मिल रहा है ना, वो मौके का भरपूर फायदा उठाए, पूरा लाभ उठाने वाली। तो चंपा की भी मैं भी ढेर सारी कटिंग तैयार कर लूँगी और आने वाले टाइम में ढेर सारे प्लांट चंपा के मैं अपने गार्डन में फ्री में ही लगा लूँगी दोस्तों। तो इस तरह से पूरा गार्डन फ्री में ही तैयार हो जाएगा। तो ऊपर मैं एक नेचुरल फंगिसाइड का काम कर, जो कि हल्दी पाउडर है, उसका काम करूँगी और नीचे भी मैं रूटिंग हार्मोन लगाने वाली हूँ जो कि एलोवेरा लगाऊंगी मैं दोस्तों। अलग अलग तरीके से मैं कटिंग लगाऊंगी और जो कि बहुत ही अच्छे से हमारी जो है ना वो बहुत ही अच्छे से सक्सेसफुल होगी। तो इस तरह से जो एलोवेरा का है ना, नीचे मैंने एलोवेरा लगाया, ऊपर मैंने नेचुरल, नीचे नेचुरल रूटिंग हार्मोन है और ऊपर है वो नेचुरल फंगिसाइड का जो हल्दी पाउडर मैंने लगाई है वो है। उसके बाद भी इसको तीन से चार इंच के अंदर मिट्टी में दबा देंगे और उसके बाद पानी दे देंगे और इसको शेड के अंदर रख देंगे। तो आप देखेंगे कटिंग कितनी आसानी से हमारी ढेरों प्लांट हम इस तरीके से तैयार कर सकते हैं दोस्तों। ये मैं मोर पंखी का प्लांट आपको दिखा रही हूँ। मोर पंखी का प्लांट भी मैं लगाने वाली हूँ बिल्कुल फ्री में। इतना प्यारा, इतना सुंदर पौधा होता है दोस्तों, मैं क्या बताऊँ, घर की शोभा को चार चांद लगा देता है और काफ़ी शुभ माना गया है, सरस्वती माँ का प्रतीक माना गया है। तो इसको मैं जो प्याज है ना उसमें लगाने वाली हूँ। तो जैसा मैंने बताया कि मैं बिल्कुल अलग अलग तरीके से आपको जो कटिंग्स लगाने का तरीका बताने वाली हूँ। आप किसी भी तरीके से आप इसकी, इनकी कटिंग लगा सकते हैं। आप एलोवेरा का जेल का इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया रूटिंग हार्मोन का काम करेगा। आप आलू या प्याज किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये भी बहुत ही नेचुरल रूटिंग हार्मोन का काम करेंगे। जड़ें हैं वो बहुत ही जल्दी इनमें बननी शुरू हो जाएगी और इस तरह से ढेरों प्लांट हम घर पर ही बहुत ही आसानी से तैयार कर लेंगे। अगर इस तरह से ढेरों प्लांट हम फ्री में तैयार कर लेते तो हमें नर्सरी में हज़ारों रुपए खर्च करने की ज़रूरत क्या दोस्तों, हमें नर्सरी जाने की ज़रूरत क्या। तो इस तरह का इतना सुंदर प्लांट जो कि मोर पंखी का है वो मैं घर पे ही मैंने इस तरह से फ्री में ऐड कर लिया। ऊपर मैं ये जो हल्दी पाउडर है इसको मैं लगा रही हूँ दोस्तों। तो इस तरह से जो कटिंग है वो लग जाती हमारी। तो इस तरह से बहुत सारे ढेर सारे प्लांट मैं इस तरह से कटिंग से लगा लूँगी। जितने भी प्लांट मैं लेके आई हूँ, जो गली मोहल्ले से लेके आई हूँ या रोड साइड आपको दिखे, कहीं से भी आप इसकी प्लांट कटिंग ले आई दोस्तों। अभी मैं जो नेक्स्ट जो प्लांट मैं लगा रही हूँ ये हिबिस्कस का है, गुड़हल का प्लांट है और इसके जो फूल है वो बहुत ही प्यारे हैं। मेरे पास हिबिस्कस दो वैरायटी है मेरे पास, लेकिन वो दोनों ही है ना थोड़ी जो फूलों का साइज़ है वो अलग है, लेकिन ये जो फूल है इसका कलर भी अलग है और इसका कलर उसमें अभी है ना बहुत सारी वो जो कलियाँ वो बनी हुई थी, फूल नहीं खिले थे तो मैं इसकी वीडियो नहीं बना पाई। तो मैं कटिंग लेके आ गई थी। इस पर भी जो है ना आपने देखा होगा इसमें भी कली बनी हुई थी। तो इस तरह से मैंने इसको जो जो भी तरीका था मेरा, ये जो सिंपल तरीका था उस तरीके से मैंने कटिंग लगा दी है और इसको मैंने प्लास्टिक की बोतल में लगाया है। तो ये देखिए दोस्तों मोस्टली प्लांट की कटिंग मैंने लगा दी है और इस तरीके से मैं जितने भी मैं लेके आई ना प्लांट, और भी मैं बोगनविलिया लेके आई थी दोस्तों, उसकी भी कटिंग मैं मैंने लगा दी है। और जो इस तरह बहुत सारे प्लांट की कटिंग मैंने इस तरह से ढेर सारे प्लांट मैंने कटिंग से तैयार कर लिया। आप देख सकते हैं, आप गिन भी नहीं पाओगे इतने प्लांट मैंने कटिंग से तैयार कर लिए हैं। और अभी आने वाले टाइम में मैं और प्लांट कटिंग से तैयार करने वाली हूँ। तो इस तरह से ढेरों प्लांट हम कटिंग से तैयार कर लेते हैं और पूरा जो गार्डन है वो फ्री में ही भर लेते हैं दोस्तों। तो फ्री के पौधे हो गए ना हमारे तैयार इस सीज़न में, तो आप भी इस मौसम का लाभ उठाइए और अपने गार्डन में ढेरों flowering plant आप इस तरह से फ्री में ही ऐड कर सकते हैं दोस्तों। तो कैसी लगी मेरी जानकारी, पसंद आई तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।